दोस्तो नमस्कार आप सभीकर स्वागत आपके अपनी यूट्यूब चेनल आरेनेस एजुकेशन न्यूज में दोस्तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकेत सा विबाग भरतियों को ले करके और जैसा कि आप लोगों से हमने वाइदा किया था कि वाई समय समय पर हम आचर सहिंता के दोरान आप लोगों से रूबरू होने के लिए आते रहेंगे और लगातार आरेनेस एजुकेशन न्यूज आप लोगों तक जो खबरे हैं जो जानकारी है वो पहुँचाता रहा है तमाम वो जो पहलू है भरतियों को लेकर के तमाम वो बाते हैं वो टेलीग्राम चैनल के मारफ़त से अब तक पहुचाता रहा हूँ और तमाम जो भरतियों साथियों चिकितसा विभाग की उन सब के लिए पहला और सटिक जो जबाब है वो मेरा ये है कि देखिये भाई कोई भी लोग जो है चिंता मत करो जिनका प्रोविजिनल में नाम आ चुका है वो लोग जिनका नाम छूट गया था परसंटेज काम था या उनकी अप्लिकेशन आड़ी थी जिनका होल्ड में कुछ भी गलत नहीं है ना यानि कि उन्होंने जैनुवनली पास किया है चाई बंगलोर से किया हो चाई हरियाना से किया हो पंजाब से किया हो यूपी से किया कहीं से भी किया हो education आप लोग हमारे constitution जो है हमारा जो सवीधान है हमारी जो education जो प्रनाली है जो system है हमारा education का M.H.R.D. जो है ठीक है अब उसे सिक्षा मंत्रा ले कर दिया गया है पहले मानवसन साथन विकास मंत्रा ले होता था जो education को देखता था अब उसे सिक्ष्य मंत्राले कर दिया गया है तो MHRD और जो तमाम UGC हो या नर्सिंग कॉंसिल हो आई एन सी इंडिया नर्सिंग कॉंसिल हो या फिर स्वास्य मंत्राले भारत सरकार हो उसके तहत आप किसी भी स्टेट में जाकर के कोई भी डिग्री डिप्लोमा कर सकते हो है जो भाई साब घर बैट करके ले आए डिग्री और काफी मोटा पैसा खर्चा और यहां जैक जुकाड लगा के RNC वगरा में रजिस्टेशन भी करवा लिया क्योंकि ऐसे लोगों के पास पैसा बहुत होता है जो लोग दो नंबर से डिग्री डिप्लोमा करते हैं उनके पैसा बहुत होता है क्योंकि पैसा वो लोग रखते हैं इसलिए कि बस किसी भी तरीके से एक नोकरी मिल जाए तो होल्ड में सिर्फ उनको डरना है जिन्होंने गलत तरीके से एजुकेशन ले रखी है जिनकी डिग्रियां फरजी हैं खुद को भी पता है और मैं सिर्फ इत चुनाव आयोग से जो परमीशन है वो मिली की नहीं मिल इलेक्शन कमीशन से साथियों आप लोगों का जो वर्क है वर्क से मतलब है बरतियों का जो काम है जैसे परिवेदना का काम है जैसे होल्ड वालों की डिगरी डिपलोमा जाचने का जो काम है तो वो जो परमीशन ये कि आप लोग भरतियों का काम चालू रखें जो की अच्छी बात है गुड नीज है अब सातियों क्या होगा भाई आठ भरतिया हैं आठ में से साथ जो भरती हैं उनकी इन्होंने लिस्टे वगरा प्रोविजनल वगरा जारी करती हैं होल्ड बच्चे रखे हैं और एक जो भरती है भाई साथ फारमासिस्ट ठीक है सातियों ये फारमासिस्ट वो भरती है सबसे ज़्यादा अगर दुख मुझे है तो इस फारमासिस्ट भरती को ले करके गिल्टी फील होती है अंदर से दुख होता है कि एक ऐसा केडर है नर्सिंग और पैरामेडिकल में फारमासि तो हुई नहीं और pharmasis में जो खेल हुआ था आप लोगों को हुए पता है तो साथी हो जो फार्मासिस्ट भरती हो pharmasis वालों के लिए इसलिए special कह रहा हूँ जो भी pharmasis के साथी है भाई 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 ने मेरे चोटे या बड़े वो बिल्कुल भी चिंता आप लोग मत करो जो फर्जी होगा वो बहार होगा ठीक है जिनका बिल्कुल सही है वो लोग नोकरी लगेंगे आप लोगों की लिस्ट आएगी अब लिस्टों के लेकर कि क्या है सात्यों की election commission ने जो permission दी है ठीक है न सात्यों कि भई आप लोग काम जारी रख सकते हो वो जो permission है साती हो वो मिल चुकी है और सिफू तक उसकी जो file है वो चली जाएगी ठीक है जैसे सिफू को मिलेगा न कि हाँ भई ये permission है आप लोग काम कर सकते हो तो ये सिफू क्या करेगा आप लोगों की जो परिवेदना थी ठीक है न grievance जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में जो grievance आप लोगों का था परिवेदना था जिसमें और hold वाले हैं ठीक है अब काफी सारे ऐसे भी लोग हैं कहना नहीं चीए मुझे YouTube पर क्योंकि आप मेरे भाई बेन हो लेकिन कुछ लोग इतनी मूरक्ता की चीजे करते हैं न नर्सिंग के हो चे पैरमेडिकल के हो जिनका point 2 कम था point 5 कम था point 7 कम था 1% कम था 2% कम था ठीक है उन लोगों ने भी परिवेदना लगाई यानि कि totally time wasting कहने के बावजूद भी काफी सारे लोगों ने इस तरीके की चीजे की ये एक तरीके से क्या है भरतियों को लंबा खीचने की कोशिस की जाती है जब मैंने बता दिया था अब वही लोग मुझे call करके पूछते हैं या message के दूरे पूछते हैं दो कम थे मैंने परिवेदना लगा दी क्या मैंने सही किया क्या मैंने गलत किया और उसके बाद मेरा जबाब तो obviously यही होता है कि भाई जब तुमने करी दिया तो पूछा ही मत करो जो चीज़े आप लोग कर चुके हो मुझे से ना पूछा करो ऐसे भी लोग हैं जिन्होंने परिवेदना बिवजे लगा दी काफी सारे ऐसे भी हैं महानुभाव जो नर्सिंग ओफिसर या एनेम या कुछ भी बनने जा रहे हों आठ भरतियों करिगाड़ी तो उन्होंने भी लगा दी होल्ड वालोंने भी ठीक है अपने मन से ही कारण वो लोग निकाल के ले आए ठीक है होल्ड वालों की कहानी बता रहा हूं काफी सारे लोगों को हमने मना किया था कि किसी भी होल्ड वाले को कुछ नहीं करना लेकिन होल्ड वाले भी अपने मन से कारण ले आए कि भाई साब फादर की ने में एक स्पिलिंग के दिक्कत थी एक के जगे बी हो गया था या ए नहीं था अब ये गलती लिया इस वज़े मुझे होल्ड कर दे जब कि ऐसा कोई भी कारण नहीं था होल्ड किनको किया था जिनके डाक्यूमेंट इन्होंने वेरिफाई नहीं किये थे ठीक है या अधर स्टेट से पास आउड थे कोई इस्यूस था कोट का चेरी बगर का उनको होल्ड किया था तो उसके बाद अब सात्यों देखिए ईसी की परमीशन मिल गई है कामियों लोग चालू रखेंगे च्यार नोंबर को जो है हीरिंग है नर्सिंग ओफिसर की क्या सुनवाई है जो जितिंदर छंगाणी का मामला है वो वो सूर्ट आउट हो जाएगा इस्टे हड़ जाएगा इस्टे वैसे कहाँ पे है जो न्युकती है उस पर है अनो में तो च्यार नोंबर कोड़ जाएगा पांस साथ दिन की बात है च्यार नोंबर को इस्टे आड़ जाएगा सरकार जवाब दे रही है वहाँ पे दूसरी बात दोस्तो अब जो लिस्ट है आप लोगों की है ठीक है भाई लिस्ट के लिए अब ये सिफू काम चालू करेगा अब ये जो काम है होल्ड वाले डाक्यूमेंट जाचना और जो परिवेदना जिनकी लगी है जिनका बच्चों का नंबर नहीं आये था भई परसंट भी टेज भी जादा थे और उसके बाद भी उनका नंबर नहीं आये था तो ऐसे बच्चों को देखेंगे वो कि क्या जैनुरली वो सही थे कि वाकई में उनका नंबर नहीं आया मिसिंग हुए वो तो ऐसे इस काम को करने के लिए अब सिफू पर डिपेंड करता है किस पर डिपेंड करता है सिफू वही हाथ बाबा के हाथ में गेंद है बाबा कोन ही आप है जो भरती एजिंसी है वो ठीक है भाई इलेक्शन कमिशन की हाँ अब सिफू के पाले में फिर से गेंद है अब सिफू भाई साब इस काम को कितने दिनों में करता है ये सिफू ही जाने ठीके ना मैं कुछ नहीं कह रहा है इस मामले में सिफू ही जाने और सिफू क्या करेगा जितने भी दिन लगाएगा 10 दिन 20 दिन महीना वो सिफू सारी भरतियों के जो काम है उनको करेगा और उसके क्या final list में भी नाम आएगा देखिए साथियों एक किस्तती आप लोगों को बता देता हूँ हलंकी मैं बताना चाहता नहीं था क्योंकि इस वीडियो को देखने बाद भी comments होंगे देखिए provisional list जो इन लोगों ने जारी की वो जारी की लगबग दोस्तो 8713 लोगों की शायद की थी इन्होंने अनों में ठीक है और दोस्तो कम से कम 4800 के आसपाश जो कुछ था ANM में की थी hold वगरा सारों को totally मार करके आप देखिए जो 8713 की list इन्होंने जारी कर दी आप भाई काफी सारे ऐसे भी बच्चे थे जिनका percent जादा था और उनका list में नाम नहीं है अब भाई साब 8713 तो कर दिये सहरिया वाली पोस्टों पे आपका कोई लेना देना हाई नहीं किस पे सहरिया वाली से तो 8713 तो जो लोग इनको लेने थे हो उन्होंने इस list जारी कर दी अब साब 8713 के बाद जिन लोगों का प्रतिस्द जादा था वो भाई साब कहां जाएंगे ठीके ना list में तो जो छोटे हुए candidates थे जिनका high percent था और उनका नाम गलती से सिफुने नहीं डाला तो वो लोग जब add होंगे list में किसमे final में तो जिनके प्रतिस्द कम थे वो बाहर हो सकते हैं ठीके किसी भी कैटेक्ट माल लीजिए एक उधारन देके समझे हूँ आप OBC है OBC का मालों को 68 percent था ठीके 68 percent 68 percent का last बच्चा इन्होंने लिया अब इन्होंने क्या करना जैसे मालों OBC पचास लोग छूट गए भाई जिनका प्रतिस्द ज्यादा था ठीक है एक उधारन बता रहा हूँ इसको correct data मत मानिएगा पचास लोग छूट गए अब पचास लोग छूटे तो भाई ये तो list के अंदर आएंगे अब पचास last percent वहाँ पर मालो जी इन्होंने अड़सट लिया अब भाई सब पचास लोग अड़सट के भी हो सकता उनगतर का भी शत्तर का भी तो इन लोगों को adjust करेंगे तो अड़सट वाला जो था उस पर दिक्कत हो सकती है ठीक है यानि की कहने का मतलब ये है प्रोविजिनल जो लिस्ट है और फाइनल लिस्ट है उसमें बदलाव संभव हो सकता है और ऐसा definitely nursing officer में भी होगा और A&M में भी होगा depend करता है nursing officer में कि कुछ जो bonus अंग को ले करके और जो कुछ लोग अभी भी जिनका किसी other का experience लगा हुआ है ठीक है प्रतिसत जो है down होंगे nursing officer के वो इसलिए हो सकते है nursing officer के कि कुछ लोगों का अभी भी अनुभव मानने नहीं था उनका मानने कर रखा है वो लोग जो भाटेंगे तो nursing officer में तो दिक्कत आएगी नहीं कि कोई प्रोविजनल में नाम हटें ठीक है nursing officer में लेकिन जो एनम की भरती है साथियो बहनों एनम की हैं तो एनम में ऐसे काफी सारे नाम missing हैं जिनका प्रतिसत हाई था जिनका प्रतिसत हाई था और उनका फिर नाम नहीं आया प्रोविजनल लिस्ट में तो एनम में दिक्कत होगी क्योंकि एनम में जो बोनस अंक दिये गए थे या जो फरजी आप लोग अगर एक तो मान लेते हों लिस्ट में एनम की में ठीक है ऐसा मेरे सामने भी उधारन आया नहीं है कोई आएगा तो जरूर साजा करूँगा तो एनम में मुझे लगता है कि जो प्रतिसत है प्रोविजनल के बाद जो फाइनल आएगा उसमें मुझे लगता है खुद का उपीनियन है कि उसमें कुछ बढ़ सकता है जबकि एन ओ नर्सिंग ओफिसर में जो प्रतिसत है वो यहाँ पर final list में down हो सकता है तीक है ये मेरा अपना खुद का अकलन है इसे verified ना समझो बिलकुल भी तीक है तो ये चीजे होंगी अब आप लोग को list कब तक आएगा साथ यो depend करता है सीफू के mood पर सीफू के कारिय प्रनाली पर तो आप लोग मोटा मोटी तोर पर बात करें तो मुझे जहां तक लगता है चुनाओ होने तक ये लोग क्या करेंगे list वगएरा ही तैयार कर पाएंगे और ऐसा लगता है मुझे कि चुनाओ के बाद final list और उसके बाद की जो processing है वो पूरी हो पाएगी कुल मिला करके अब 10 से 15 बीस दिन के अंदर तो कुछ होना नहीं है ठीक है जो खुसियों के आप लोग बात कर थे कि दिपावली पर खुसिया मिलेंगी खेर खुसिया मिली है लेकिन आदी अधूरी है तो वो जो चीजे हैं अब after दिपावली ठीक है होंगी अगली दिपावली अच्छे से मनाना और त्याहुआर तो हार अच्छे से मनाना है आप लोगों को बिल्कुल सीना तान के ठीक है नोकरियां मिलती है तो जीवन चल जाता है हम जैसे लोगों का लेकिन ना भी मिले तो घबराने के आउशकता नहीं है है आप डिपेंड करेगा सिफू पर और जो बैने भाव थे मेरे ठीक है ना भाई कौन सी कटोफ कम हो सकती है कौन सी ज्यादा हो सकती है वो जिसमें से फर्जी निकल जाएंगे ठीक है ना वो कटोफ डाउन हो जाएगी जिसमेंचे फरजी होंगे ही नहीं प्रोविजनल में नहीं थे तो उसकी कटोफ वही रहेगी या थोड़ी बढ़ सकती है अगर जिन बच्चों का प्रतिसत ज्यादा था नाम नहीं था उनके कारणा लेकिन एनम में मुझे लग रहा है ऐसा कि एनम का कटोफ बढ़ सकता है ठ उसके बाद 88 और 89 की 2-4 लड़कियां का जो मुझे उन्होंने पूछा था यह सर मेरे 78 परसेंट थे आया नंबर नंबर नहीं आया क्या करण था तो उन्होंने परिविदना लगाई है ऐसे बहुत सारे केसेज हैं लेकिन जीनम इनकेसेज की संक्या कम है और जीनम में अभी इसे एक्सपिरेंस वाले लोग हैं जिनको एक्सपिरेंस गलत दिया गया था या जिनके अभी भी फरजी तरीके से जिन्होंने अनुभव को किया उसे क्रोस चेक कर के लोग देखें तो अदो में कम होने की पॉसिबिलिटी है फाइनल में ठीक है बाकी एनम में बढ़ने के आसंका मेरे अकोर्डिंग ठीक है तो ये साथियो बात थी और जिस भी भरती में फरजी लोग निकल जाएंगे अभी भी अगर कोई प्रोविजनल लिस्ट में है तो उनका कटोफ जो है कम हो सकता है जितने फरजी निकलेंगे बसरते जरूरी ये कि ज्यादा प्रतिसत वालों का नाम नहीं था वो एड़ जादा ना हो तो ठीक है नहीं तो एन में बढ़ने वाला है ठीक है साथि और ये सारी चीजें बहुत जल्द पूरी हो जाएंगी उम्मीद कीजे दुआ कीजे फार्मासिस्ट वाले भाई बैनों से मैं यही कहूंगा कि आप लोग देखिए सारी किये रजिस्ट्रेशन वगड़ा आर पीसी में फार्मेसी कॉंसिल में तो उसके बाद है ठीक है तो बहुत सारे लोग क्या होते हैं यह भरतियां रद्द कर देंगे फलाणी सरकार आ जाएगी धिमकानी सरकार आ तो साथियो ऐसा कुछ नहीं होगा भरतियां पूरी होंगी पचास बार मैं लिख चुका हूँ पचास बार मैं बोल चुका हूँ भरतियां पूरी होंगी चाय कोई भी सरकार आए ठीक है Congress और BJP दो याति हमारे यांतो अब Congress और BJP आगे तो भी भरतियां पूरी होगी Congress वापस आगे तो भरतियां पूरी होगी vote आप लोगों को देना है किसको देना है यह आप लोग टेक करेंगे मैं मेरे इस platform से कभी भी यह नहीं कहूँगा कि आप उस party को vote देजिए ठीक है बहुत सारे लोग कहते होंगे क्योंकि मेरी अपनी सरकारी नोकरी है मैं किसी भी party को यहाँ पर vote देने के लिए नहीं कह सकता मेरे भी government नोकरी के कुछ rules है जिनको मुझे follow करने है ठीक है कलने कह दूं किसी भी party के pucks में या विपक्स में तो दिक्कते मुझे हो सकती है इसलिए हम बचते हैं सी चीजों को कहने में आपका मन है जहां आपको उचित लगे जहां आपको सही लगे उसे vote कीजिए कोई भी party सही लगे तो नोटा को vote कीजिए लेकिन vote चरूर करना है ठीक है साती हो तो इसलिए भी बता देता हूँ मैं और चैनल्स की तरह लिखके नहीं दे सकता कि इस सरकार को vote दे जीजिए इस party को vote दे जीजिए और आपकी नोकरी मिल जाएगी भाई मेरे लेके भाड में जाए सरकार है ठीक है जिसको मन करे उसको vote करना है इतना दावा मैं कह रहा हूँ कोई भी सरकार आए तुमारी भरतियां पूरी होंगी ये आरनेस का चैलेंज है दावे के साथ ठीक है ओन रिकोर्ड कहता हूँ सारी बत है चाहे तो आके देख ले ना और जब नोकरी की न्युक्ती होगी उस दिन आरनेस चैनल पर लाइव आप लोगों को केक भी खिला जाएगा सबको ठीक है ना तो चिंता मत करो कोई भी बेपिक कर रहो धन्यवाद जय हिंद जय भारत